आज मैं हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनाने जा रही हूँ तो आप लोग वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं रवा ले ली हूँ तो सूजी रवा हमें ले लेना है तो किसी कप से या कटोरा से नाप करके ले लेना है। तो मैं एक कप सूजी ले ली हूँ और इसमें हम आधी कप दही डाल देंगे। तो आधी कप मैं दही डाल दी हूँ और उसी कप से हम आधी कप पानी डाल देंगे, या आप एक कप सूजी में एक कप दही भी डाल सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैं आधी आधी डाली हूँ, आधी पानी और आधी दही। अच्छे से फेंट लेना है, मिक्स कर लेना है। तो हमें नाप करके ही ले लेना है, जिस कटोरी से या कप से हम लेंगे उसी से हम नाप करके ले लेंगे। अभी हम इसे ढक करके साइड में रख देंगे। अब यहाँ पे मैं उबला हुआ आलू ले ली हूँ, इसे हम कद्दूकस कर लेंगे। तो दो उबला हुआ आलू मैं अच्छे से कद्दूकस करके ले लूँगी। तो दोनों आलू मैं कद्दूकस करके ले ली हूँ। अब इसमें हम दो हरी मिर्च काट करके डाल देंगे। आधी इंच अदरक कद्दूकस करके डाल देना है। एक चम्मच हम अमचूर पाउडर डाल देंगे। एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डाल देना है। एक चम्मच हम भुनी हुई जीरा पाउडर डाल देंगे। एक चम्मच चाट मसाला डाल देना है। हल्दी पाउडर आधी छोटी चम्मच डाल देंगे और आधी छोटी चम्मच मिर्च पाउडर। तो तीखा आप लोग अपने हिसाब से डालिएगा। नमक डाल देना है तो टेस्ट के हिसाब से हम नमक डाल देंगे। तो एक छोटी चम्मच में नमक डाल दी हूँ। एक चम्मच हम इसमें सरसों की तेल डाल देंगे। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो देखिए अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। तो ये हमारी आलू मसाला चटपटा बन के तैयार हो गई है। अब इसके हम छोटे छोटे बॉल बना लेंगे और इसे हाथ में बीच में रख करके दबा देना है, टिक्की जैसे बना लेना है। तो ऐसे सारी हम बना करके तैयार कर लेंगे। अब हम सूजी जो साइड में रखे थे वो हम ले लेंगे और इसे हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे, चम्मच से फेंट लेना है। तो इतनी गाढ़ी हमें रखना है, इसे पतला नहीं करना है। अगर आप लोगों को लगे कि ज़्यादा गाढ़ी है इससे तो थोड़ी सी और पानी डाल दीजिएगा। अब एक कटोरा ले लेंगे और उसमें हम पहले तेल लगा लेंगे। तेल लगा करके आधी चम्मच हमें इसमें सूजी की घोल डाल देना है। ऊपर से जो टिक्की बना करके रखी थी वो टिक्की डाल देंगे और इसके ऊपर से आधी चम्मच हम और सूजी का घोल डाल देंगे। अब कटोरी थोड़ी सी घुमा करके हिला देना है तो इसके ऊपर अच्छे से ये फैल जाएगी। तो ऐसे ही साड़ी बना करके तैयार कर लेना है। कटोरा में हम थोड़ी सी पहले तेल लगा लेंगे और उसके बाद सूजी की घोल डाल देना है आधी चम्मच और टिक्की डाल देंगे आलू वाली मसाला और उसके ऊपर से हम फिर आधी चम्मच डाल देंगे सूजी का घोल और हल्का हल्का इसे हिला देना है तो अच्छे से फैल जाएगी। पूरा भर के ऊपर तक नहीं डालना है हमें, आधी कटोरी ही रखना है। तो देखिए ब्रश से हम कटोरा में अच्छे से तेल लगा देंगे और उसके बाद डाल देना है। पूरा एक चम्मच लेना है हमें, तो आधी चम्मच हम नीचे डालेंगे, बीच में टिक्की डाल देना है और आधी चम्मच हम टिक्की के ऊपर डाल देंगे और कटोरा हिला देंगे। तो देखिए ऐसे हमें बना करके पहले तैयार कर लेना है। तो जितनी रहे तो सारी ऐसे कटोरा में डाल करके बना लीजिएगा। गैस पे कढ़ाई में मैं पानी गर्म होने के लिए रख दी थी। अब ये जाल वाली थाली हम डाल देंगे इसके ऊपर और इसमें हम कटोरा रख देंगे। तो तीन चार पाँच जितना है एक बार में डाल देना है। तो यहाँ पे एक बार में मैं चार कटोरा रख दी हूँ। अब इसे हम ढक्कन से ढक करके धीमी आंच पे दस मिनट के लिए रख देंगे ढक करके। तो दस मिनट हो चुकी है तो एक बार हम चेक कर लेंगे। तो देखिए ये फूल के डबल हो गई है और हाथ में बिल्कुल भी चिपचिपापन नहीं लग रही है। या आप टूथपिक ले लीजिएगा या चाकू ले लीजिएगा, चाकू की नोक से एक बार चेक कर लीजिएगा। तो देखिए चाकू की नोक बिल्कुल क्लीन है। तो ये बन के तैयार हो गई। तो इसे हम निकाल लेंगे और थोड़ी सी हम इसे ठंडा कर लेंगे। जब ठंडा हो जाए तो इसे चाकू से या चम्मच से चारों तरफ से हल्का हल्का घुमा देना है।
तो थोड़ी सी हम कटोरा में तेल लगा देंगे तो ये आसानी से निकल जाएगी। तो देखिए ये निकल गई है। तो ऐसे ही आसानी से ये निकल जाएगी। तो थोड़ी सी तेल कटोरा में ज़रूर लगा लीजिएगा, उसके बाद डालिएगा। चारों तरफ से इस पर पहले हमें गोल गोल घुमा करके किनारे निकाल देना है। तो देखिए कितनी सॉफ्ट ये और कितनी हेल्दी ये नाश्ता बन के तैयार हो गई है, बहुत ही कम तेल मसाला में। तो आप लोग एक बार मेरे तरीक़ा से ज़रूर बनाइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। तो देखिए कितनी स्पंजी और कितनी सॉफ्ट ये बन के तैयार हुई है। आप इसे चाहे तो ऐसे भी खा सकते हैं या इसे थोड़ी सी तड़का लगा कर भी खा सकते हैं, बच्चे को लंच की बॉक्स में भी दे सकते हैं, या आप लोग चाय के साथ शाम में इसे खा सकते हैं। तो एक मैं काट करके आप लोगों को दिखाती हूँ। देखिए कितनी अच्छी ये लग रही है, कितनी सॉफ्ट है और इसकी मसाला बहुत ही चटपटा है। तो आप इसे चटनी के साथ भी खा सकते हैं या बिना चटनी के भी आप खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो एक बार ज़रूर बनाइएगा आप लोग और पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।